जै स्री कृष्णा आईए सुनते हैं आज गुरुवार के दिन भगवान विश्डू और मालच्मी की यह कथा यदि कोई व्यक्ती अपनी जीवन में धन का वास चाहता है तो हमेशा ही मालच्मी के साथ भगवान विश्डू की अराधना अवश्य करे इन दोनों कारिस्ता काफी सुध वश्यर्वश्रेष्ट माना जाता है परन्तु ऐसा क्या हुआ था जो लच्मी जी के कारण भगवान विश्डू की आखें भर आई पुरारो में विख्यात एक कथा के अंसार लच्मी जी की किस बात से विश्डू जी इतने निराश हो गए पुरारो में लिखी एक कथा के अंसार एक बार भगवान विश्डू शीषनाग पर बैठे बैठे उदास हो गए और उन्होंने धर्ती पर जाने का विचार बनाया धर्ती पर जाने का मन बनाते ही विश्डू जी जानी की तैयारियों में लग गए अपने स्वामी को तैयार होता देखकर लच्मी माने उनसे पूछा स्वामी आप कहा जाने की तैयारी में लगे हैं जिसके उत्तर में विश्डू जी ने कहा ही लच्मी मैं धर्ती लोग पर घूमने जा रहा हूं यह सुन मा लच्मी जी का भी धर्ती पर जाने का मन हुआ और उन्होंने स्री हरी से इसकी आग्या मांगे मा लच्मी द्वारा प्रात्ना करने पर भग्मान विश्डू बोले तुम मेरी साथ चल सकती हो लेकिन एक सर्थ पर तुम धर्ती पर पहुच कर उत्तर दिशा की ओर बिल्कुल मत दीखना तभी मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगा यह सुनते ही माता लच्मी ने हां कह दिया और विश्रू जी के साथ धर्ती लोग जाने के लिए तैयार हो गई माल लच्मी और भग्वान विश्रू शुबसुब धर्ती पर पहुच गए जब वे पहुचे तब अभी शुर्य देवता उदै हुए ही थे रात्री में बर्सात हुई थी जिसका रड़ चारो ओ हर्याली ही हर्याली थी धर्ती बिहत सुन्दर दिख रही थी जिसके फर्स्वरू मालच में मंत्र मुग्द होकर धर्ती के चारो ओर देख रही थी और भूल गई की पती को क्या वचन देकर आई हैं अपने नजर घुमाते हुए उन्होंने कब उत्तर दिशा के ओर देखा उन्हें पता ही नहीं चला मन ही मन मुग्द हुई मालच में जीने जब उत्तर दिशा के ओर देखा तो उन्हें एक सुन्दर बगीचा नजर आया उस ओर से भीनी भीनी खुस्बू आ रही थी बगीचे में बहुत ही सुन्दर सुन्दर फूल खिले थे फूलों को दीखते ही मालच में बिना सूची समझे उस खेत में चली गए और एक सुन्दर सा फूल तोड लाई फूल तोडने के पस्चार जैसे ही मालच में भगवान विश्रू के पास वापस लवड कर आई तो भगवान विश्रू की आखों में आसू थे मालच मी के हाथ में फूल देख भिश्रू बोले कभी भी किसी से बिना पूछे उसका कुछ भी नहीं लेना चाहिए और साथ ही उन्हें विश्रू जी को दिया हुआ बचन भी याद दिलाया मालच मी को अपनी भूल का जब आभास हुआ तो उन्होंने भगवान विश्रू से इस भूल की छमा मांगी विश्रू नहीं कहा कि तुमने जो भूल की है उसकी सजा तो तुम्हे अवश्य मिलेगी जिस माली की खेट से तुमने बिना पूछे फूल तोड़ा है यह एक प्रकार की चोरी है इसलिए अब तुम तीन वर्ष तक माली के घर नौकर बन कर रहो उसके बाद मैं तुम्हे बैंकूंठ में वापस बुलाओंगा भगवान विश्डू का आदेश मालच्मी ने चूपचाप सर जुका कर माल लिया जिसके बाद मालच्मी ने एक गरीब अवरत का रूप धारड किया और उस खेद के माली के घर गई माधव नाम के उस माली का एक जोपड़ा था जहां माधव की पत्नी दो बेटे और तीन बेटियां रहते थे मालच्मी जब एक साधारड अवरत बनकर माधव के जोपड़े पर गई तो माधव ने पूछा बहन तुम कौन हो तम मालच्मी ने कहा मैं एक गरीब अवरत हूँ मेरी दीख भाल करने वाला कोई नहीं मैंने कई दिनों से खाना भी नहीं खाया मुझे कोई भी काम दे दो मैं तुम्हारे घर का काम कर दूँगी और इसके बदले में आप मुझे अपनी घर के एक कौने में आसरा दे दो माधव बहुत ही अच्छे दिल का मालिक था उसे दया आ गई लेकिन उसने कहा बहन मैं तो बहुत ही गरीब हूं मेरी कमाई से मेरे घर का खर्ज काफी कठनाई से चलता है लेकिन अगर मेरी तीन की जग़ चार बेटियां होती तो भी मुझे गुजारा करना था अगर तुम मेरी बेटी बनकर जैसा रूखा सुखा हम खाते हैं उसमें खुस रह सकती हो तो बेटी अंदर आ जाओ माधव ने मा लच्मी को अपने जोपडे में सरण दी और मा लच्मी तीन सार उस माधव के घर पर नौकरानी बन कर रही कथा के अंसार कहा जाता है कि जिस दिन मा लच्मी माधव के घर आई थी उसके दूसरे ही दिन माधव को फूलों से इतनी आमदनी हुई कि साम को उसने एक गाय खरीद ली फिर धीरे धीरे माधव ने जमेन खरीद ली और सबने अच्छे अच्छे कपड़े भी बनवा लिये कुछ समय बाद माधव ने एक बड़ा पक्का घर भी बनवा लिया माधव हमेशा सोचता था कि मुझे यह सब इस महिला के आने के बाद मिला है इस बेटी के रूप में मेरी किस्मत आ गई है एक दिन माधव जब अपने खेतों से काम खत्म करके घर आया तो उसने अपने घर के द्वार पर गहनों से लदी एक देवी स्वरू औरत को देखा जब निकट गया तो उसी आभास हुआ कि यह तो मेरी मुह बोली चौथी बेटी यानी वही औरत है कुछ समय के बार वह समझ गया कि यह देवी कोई और नहीं बलकि शोयम मा लच्मी है यह जानकर माधव बोला हेमा हमें छमा करें हमने आपसे अनजाने में ही घर और खेत में काम करवाया हेमा यह कैसा अपराध हो गया हेमा हम सब को माप कर दें यह सुन मा लच्मी मुश्कुराई और बोली हेमा धव तुम बहुत ही अच्छे और दयालू ब्यक्ती हो तुमने मुझी अपनी बेटी की तरह रखा अपने परिवार का सदस्य बनाया इसके बदले मैं तुम्ही बरदान देती हूँ की तुम्हारे पास कभी भी खुश्यों की और धन की कमी नहीं रहेगी तुम्हारे सारे सुक मिलेंगे जिसके तुम हकदार हो इसके पस्चात मालच्मी अपनी स्वामी की द्वारा भीजी रत में बैठकर बैंकूंट चली गई